एक्ट्रिस रजीता कोचर का 70 साल की उम्र में निधन हो गया है उन्होंने कई फिल्मों और टीवी शोज में काम किया है इसमें तंत्र कवशकारी शक्तियों से कहानी घरगर की शामिल है एक्ट्रिस की निधन की वज़ा केड़नी फेल्योर को बताया जा रहा है 23 दिसंबर को मुंबई में रजीता ने अंतिम सास ली इसकी जानकारी उनकी भतीजी नुपुर ने दी है बताया की पेट में दर्द और सास में तकलीफ होने के बाद उनको हॉस्पिटल में ले जाया गया था लेकिन हालत में कोई सुधार नहीं हुआ बलकी और बिगड़ गई जिसके बाद उनका निधन हो गया है रजीता कुचर की भतीजी नुपुर कमपानी ने इटाइम से खास बाचीत में कहा कि उन्हें सितमबर 2021 में ब्रेन इस्ट्रोक आया था इसकी वजह से ववा पैरलाइसिस से जूज रही थी हाला कि वह ठीक हो रही थी लेकिन मंगलवार 20 दिसमबर को उन्होंने कहा कि उनको सांस लेने में दिक्कत हो रही है और पेट में भी तेज दर्ध हो रहा है फोरन हमने उनको होस्पिटल में एडमिट करवाया उनकी हालत 23 दिसमबर को काफी खराब हो गई थी फिर उन्हें वेंटिलेटर पर रखा गया था लेकिन वह रात को सवा 10 बजे ही गुजर गई